क्या मूड में क्या Kemper एक अगदम गाड़ी चलते-चलते रुग गई इंडिया से हार गए तो ऑस्ट्रेलिया जैसी खतरनाक टीम से इसे कितना पॉंप अप हैं और कैसे देखते हैं उस्ट्रेलिया की टीम को वालिकुछ इसलाम बिलकुल गाड़ी चलते चलते रुक गिया और एक स्टॉप आ गया था लेकिन यहां कि आगे बड़े सारे स्टॉप्स हैं और गाड़ी चलेगी ऐसी हार स्टॉप से जो है वो द कि आप इसको मानें या ना मानें लेकिन इंडिया के खिलाब मैच में जो हुआ तो मतलब एक पाकिस्तान टीम का जो कैलिबर था उससे तो बहुत नीचे परफॉरमसी लेकिन पांच दिन बाद अब जब कल ग्राउंड में टीम उतरेगी तो इन पांच दिनों में क्या ऐसा कुछ हुआ कि वो सब कुछ पीशे चोड़ कर अगले छे मैचिस में एक नए तरफ देखेंगे और फिर इस वक्त पाकिस्तान के पास तेरा फिट कलाड़ी है हालां कि पाकिसान की रिवायत रही है कि 11 अशिया कप में तो अनाउंस कर देता था तो यह सारा कुछ जो दाएं कर देखेंगे और इसा निया कि हम नहीं मान रहें बिल्कुल हमने मिस्टेक्स किया लेकिन इस नोट अफ द वर्ल मैं बोलूंगा और हो सकता अपने यह वर्ड सुना भी होगा काफी दफार चीज कुछ चेंज नहीं हुई बिल्कुल हम हारे और हमें पैन हुआ इस चीज का अपने बात की है जो है थारीन फिट प्लेड यह थेखें और इंजरी जो है वो किसी के हाथ में नहीं है तो जब हम होटल में कमरे में रहेंगे दो रूम सिकनस तो होगी तो यह बस वो रूम सिकनस है और फूलू जल्दी ठीक हो जाएंगे और बाकि एस इसाट के एक और हम भी बड़ी टीम है अलमदुलिला हम यहां पर वल्लकुप जीतने आएंगे आए हुए है और कोशिश हमारी एक अच्छी क्रिक्ट खेले और जिसना आपने पता नहीं क्या बात किया कि अच्छा इस्या में 11 और यह वो मुझे अच्छा I don't know यह मैंनेजमेंट के काम है अगर मैं हैटकोच होते हैं कि अच्छाइब को बता देता है हम लोग इस टॉर्णमें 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 पहले आइवन एश्या कपके दौरान वीवर कॉल्ड थे बेस्ट पेस अटैक यून ऑन अफ बेस्ट इन वर्ल्ड और अभी हम जैनरली स्ट्र पर अपने जो बेस्ट आटक इन वर्ल जो बोला वह उमने खुद नहीं का वर्ल कहती है और मेरे लिए बोलर चेंज हुआ है बाकी तो सारे वह हैं और मेरा जो वाल का एंट्री है जो आप लोग और शाय नहीं अच्छा लग रहा है बड़ एक अश्या लग रहा है लेकिन पाकिसान में पाकिसान में जित्वाया है आप मानते हैं चीज को बिल्कुल और आइनों के वह उस तरह नहीं है लेकिन वेरी सुन वेरी सुन और इसने बहुत सारी परफॉर्मर्स दिया पाकिसान के लिए तो इस भी एक बोलिंग लाइप एक बंदा चेंज हुआ है वह उन और हमारी कोश्चिश यह है कि हम जो हो अपनी टीम के लिए परफॉर्मर्स करें है हसन आप काफी सारे ओवस मतलब थोड़ा न्यू बॉल से डालते हैं पर हा काफी सारे ओवस में डालते हैं वहां पर कई ऐसा बार होता है क्या कि थोड़ा रंस गए तो भी हम थोड़ा में बॉलिंग के बारे में जो ओडियाई क्रिकिट है या चाहिए कोई भी फॉर्मेंट जब तक आप विकेट सी लेंगे आप बैस्में को रंस करने से नहीं रह सकते और तो स्पेशली ओडियाई में जो मिडल्स ओवर्स हैं वो डिफिकल्ट होते हैं अजे बॉलर क्योंकि कि अधर आप इन देखा देख लेंगे जो टुछिशिश होती है इसको यूज करें और जब यूज में विकेट्स लेते हैं अभी सो फार मिड़स में विकेट्स हारी हैं कोई भी गेम बढ़ा के बेख लें ओपर से रंज बनते हैं लेकिन सड़नली जो वो बैटिंग लाइ क्योंकि मेरे अगर आप देखा जाए तो मैंने मिडल में काफी विकेट्स लिए हुए हैं तो मैं उसी रोल को जो है वो लेकर चल रहा हूं हसन पाकिस्तानी फैंस की कमी आपको मैसूस हो रही है एमद अबाद में तो डैफिनिटली होई होगी हो रही है और दूसी बात कि अब जाए तो फॉर्ट नंबर पर लेकिन रण रेट है हमें जीत के साथ सथ अपने रण रेट को भी बैतर करना होगा अब अब बढ़ गया है जब से आप लोग आए है माशा आला आपको विज़े मिले हैं तो हमारे फैन्स वह पहले फोर्टी थी फाइव सिक्स ऐवन हो यहीं है तो यहीं यह पर्फेसिल यां पर कर फोकस होना चाहिए और रन रेट की श्र गषवी नहीं होता है Add मät्च जीज़ें तो मेरे खिल जाए मेरे चीज़ेंगे सारी चीज़ें होगा और हर् टीम में शोलिज़ें पहले हो 28 कि हए लिए टीम का एक यह तर केलने आप लोग हमें क्रिटिसाइज कर सकते हैं अगर जब हम उसी रान रेट से मैचे जीत रहे हैं तो फिर हर किसी अपनी टीम का क्वे होता है तो वही हम लेकर चल रहे हैं अब साफ़सर आपने कहा मैं कोच और कप्तान तो नहीं हों कर प्लेंग 11 बता हूं लेकिन यह तो आप ब प्रिटारी और महमान नवाजी कैसी हो रही है इस्पेशली आपकी हमारे इस तिंक सारे रिकावर हो गए है महमध हारिस थे वो ट्रैवर जर्व में थे वो भी आज ग्रोंड में आया है तो सारे जितने भी प्लेज आव वेलेबल है इस फखर नहीं है उनकी थोड़ा नहीं कर दो चल रहा है बाकी 14 प्लेज अवेलेबल है और बाकी as I said के मैं कैप्टन और बहुत नहीं हुआ कर दो और रही होस्पिटालिटी की बात तो होस्पिटालिटी बहुत अच्छे तरीके से करे हैं जी मुझ पे जादा एक्स्रा प्रेशर भी है तो बहुत मज़ा रहा है होस्पिटालिटी में कोई कमी यह और बड़ अच्छे तरीके से हमारा ख्याल रख रहे है यह एक चीज़ है कि हम लोग बायर नहीं जा सकते अगर जाना आता तो स्क्राइब के साथ एक टीम पूरी जाती है बट वो फिर एनफ वो इस्यू है लिए कि होस्पिटालिटी सो आपके पर्सनल बॉलिंग एवलुशन को लेकर एक साल से आप नहीं थे टीम में तो आप किस एरियास में आपने उस दोरान वो किया एंड वोट वोट विए लाग जबी एक पेकिंग और मैं थोड़े पेस बोलर्स में थोड़े गिरते के वह तोड़े गिरते के तोड़े यह तो मुझे पता है कि यहां से क्वेश्चन आया होगा क्योंकि आप इनके इच्छे दोस्त हैं तेके बिलकुल मैं एक साल से टीम से बार था और मैंने कुछ चेंज नहीं किया और कुछ ऐसी कोई चीज नहीं लेकर जो बस अपनी बेसिक्स पे काम किया और फोकुस किया क यहां पर कुकीड में तो इस मेरत करेंड कंचि को यहां मैंत की नहीं करूंकि अपरपर्फ़aintटी में उसको परफार्टर्टोन्य इसको घ्रैब करूं तो वही चीज थी और मुझे का तो है और मेरी पूरी को चीज थी और मुझे और मेरी कोशिच है लोगा मैंने की बात और जो मेरा एक्सपिरियंस है उसको यहां पे शो करूँ मेगा इवन्ट में क्योंके पुरी दुनिया इस इवन्ट को देखती है हर चार साल के बाद होता है तो बापनी आवस्ट वर्किंग उन्मा बेसिक बैसिक बैसित नहीं स्पेशल दोस्ति यारी चल दिया है तीम में भी त्वेरा अच्छासन आपसे था कि पाकिस्तान का उप्रिया से मैंच है उनकी जो काफी मस्बूत है किस तरह से उनके खिलाफ प्लैनिंग आप लोग कर रहे हैं और बालिंग की जहां तक बात करें तो रंस काफी मिडल में हम लोग टीख भी कर रहे थे इंडिया के खिलाफ भी मैच जल्दी खतम हो गया बाला कि 200 प्ला स्कोर था लेकिन जल्दी खतम हो गया लाइन पर गें कितना दबाओ होगा बालर्स पर अब बैटिंग ट्राइग के हम नहीं खेल भाई भाई देखे वी ओल नो के यहां पर जो हैना वहाई स्कोरिंग ग्रॉंट्स हैं और अभी मैंने थोड़ी देर पहले बोला कि यह कोई एक्स्यूज नहीं है एज एज प्लेयर एज प्रफे बिलकुल एग इंडिया के अमारी बोलिंग उस्तरा नहीं थे अप्रॉं प्रॉं पर पहले मैंच जिसन ऊजे हम थोड़े वाई बॉल की अने बथ्वाई बट पर धारे जिक्ति रचान नहीं तो बटन इस मिस्टेक अर्व्च्षण और अब्डी बटिंग बटिंग इल्स हमारे पास भी एक्सपीरिंस है, हमारे बोलर्स भी अच्छे हैं और हम कोशिश करेंगे कि जैसी भी सिच्वेशन हो अविसली इस अवरल काप एंड हर कोई यहां पर जीतने के लिए है और कोई परफार्मर्स करने के लिए है और इंग जो टीम अच्छी क्रिक्ट खेलेगी व कर छोट तो नहीं तो हम करता की कार्या क्राप्न कर यहां झालैख तो है जो लोहें 悪तने कर लाक पाट चैलिए युक्वी सिर्फि हैं तो एगर सब्सक्र टीमसे पहोता सो और तो अगर उष्मिछे ना हुँ था झालु रहर और इसमीरे कार्म झाल झाल